दोस्तों आप सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं Raj Gupta, founder of Raj Mehndi designer, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। गाइस आज ये बहुत ही स्पेशल ट्रेनिंग है और ये ट्रेनिंग है ब्राइडल मेहंदी के पैरों के डिज़ाइन की। सबसे पहले अगर हम पैर लगाते हैं तो ओपनिंग डिज़ाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे वो हाथों का डिज़ाइन हो या पैरों का डिज़ाइन हो। देखिए जैसे यहाँ पर मेरी टीम ने दो बार आउटलाइन दी हुई है, आउटलाइन के ऊपर दो बार स्मॉल सर्कल है, उसके ऊपर ड्रॉप्स हैं और एक एक ड्रॉप की क्लैरिटी बहुत ही फाइन, बहुत ही क्लियर है। उसके बाद उन्होंने मधुबनी का डिज़ाइन बनाया हुआ है। डिज़ाइन में एक एक लाइन को बहुत ही अच्छी तरीके से हाईलाइट किया हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। देखिए सबसे पहले इन्होंने एक राउंड सर्कल के तरह ये मधुबनी का एलिमेंट दिया है। मधुबनी के एलिमेंट के बाद इन्होंने आउटलाइन दी है। आउटलाइन के बाद लीफ को बहुत ही अच्छे से बना रहे हैं और लीफ के बीच बीच में हल्की सी लेयर दी है। अब लेयर के बाद गाइस, जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि मधुबनी में जब आप फिलिंग कर रहे हो तो फिलिंग आपकी बहुत ही फाइन होनी चाहिए। एक एक आउटलाइन को अच्छे से पहले कवर अप करें, उसके बाद अच्छे से मधुबनी को बोल्ड करना है, क्योंकि बोल्ड करना बहुत ही ईजी है। सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आपकी जो आउटलाइन है, आपकी जो मधुबनी है, वो बिल्कुल भी डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए। देखिए जैसे इस तरह से कर रहे हैं और फटाफट इसको हम कंप्लीट करते हैं, मधुबनी को पूरा फिल कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि मेरी टीम बार बार कोन को क्लीन कर रहे हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप कोई भी डिज़ाइन लगा रहे हैं, आपकी पोजीशन एकदम परफेक्ट होनी चाहिए। हमेशा आपका एक हाथ दूसरे हाथ के नीचे होना चाहिए ताकि आपका जो सपोर्ट है वो आपके हैंड के ऊपर हो, क्लाइंट के पैरों के ऊपर या हाथ के ऊपर बिल्कुल भी ना हो। एक एक लाइन को अच्छे से फिल करें। और गाइस जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की हर एक वैल्यूएबल और नोटिफिकेशन आप तक आए। आप लोग मेरी ट्रेनिंग को इतना प्यार, इतना सपोर्ट करते हैं गाइस, उसके लिए बहुत बहुत thank you so much. अब देखिए बीच में इसमें हमने ड्रॉप्स दिए हुए हैं। ड्रॉप्स इसलिए दिए हैं ताकि ये हाईलाइट करे। और जब भी आप पैरों की डिज़ाइन लगाएं तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो इसका एड़ी का पार्ट है वहाँ अच्छे से कवरअप कर लें, वहाँ बारीक फीलिंग कर दें। और उसके बाद जो भी आप एलिमेंट दे रहे हो वो आपका एलिमेंट बहुत ही अच्छा होना चाहिए, बहुत ही सुंदर होना चाहिए। और कोन को बार बार क्लीन करते रहें। यहाँ पर स्मॉल सर्कल दे रहे हैं, उसके बाद गाइस यहाँ पर हम देंगे डिज़ाइन, चारों तरफ अच्छे से कवरअप कर लिया है। उसके बाद नीचे आउटलाइन दी है, आउटलाइन के ऊपर स्मॉल सर्कल दिया हुआ है। गाइस मैं चाहता हूँ जिस प्रकार से हम इस ब्राइडल मेहंदी के पैरों के डिज़ाइन को लगा रहे हैं उसी प्रकार से आप भी यही डिज़ाइन अपनी ब्राइडल को लगाएं, लेकिन वो तब लगा पाएंगे जब आप इसको एक एक एलिमेंट को, एक एक डिज़ाइन को अच्छे से समझेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे। क्योंकि अगर गाइस प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कुछ भी पॉसिबल नहीं है। यहाँ राउंड सर्कल दिया है, इसके ऊपर स्मॉल सर्कल दिए है, फिर ये आउटलाइन से कवरअप किया है बीच में। गाइस इसके अंदर हम देंगे एलिमेंट जो कि ये सेंटर का पार्ट है हाईलाइट करेगा। देखिए जैसे ऊपर ड्रॉप दिए हैं इसी प्रकार से टच करें, पुश करें, टच करें, पुश करें, एक एक एलिमेंट को, एक एक ड्रॉप को बहुत ही फिनिशिंग के साथ देना है। देखिए जिस प्रकार से मैं अपनी आर्ट को बहुत ही सुंदर तरह से लगाता हूँ, उसी प्रकार से मेरी टीम भी अपनी आर्ट को बहुत ही फिनिशिंग से सफाई के साथ लगाते हैं। ये देखिए चेक का डिज़ाइन है, जिगजैग चेक। मैंने कई बार अपनी ट्रेनिंग में आपको बहुत ही बारीकी से गाइड किया है कि जिगजैग वाला जो चेक होता है कैसे बनता है। कुछ नहीं करना है, टच करना है, पुश करना है, हल्के हल्के हाथ से इसको ऊपर नीचे ऊपर नीचे जिगजैग की तरह इसको बनाना है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही ईजी डिज़ाइन है। फिर भी अगर आपको लगता है इसमें कोई बहुत ही टफ डिज़ाइन है तो आपसे रिक्वेस्ट है गाइस आप लोग कमेंट करें ताकि मैं उस डिज़ाइन, उस एलिमेंट, उस पैटर्न की स्पेशल ट्रेनिंग लेके आऊं, ताकि आपके जो भी डाउट हैं वो सारे क्लेरिफाई हो जाएं अच्छे से। ये देखिए फिंगर को हम कवर अप कर रहे हैं। यहाँ पर हमने दो बार स्मॉल सर्कल का यूज करेंगे और स्मॉल सर्कल बहुत ही फाइन होना चाहिए। गाइस मैं आपके लिए ट्रेनिंग रात के ढाई बजे, सोचिए ढाई बजे मैं इसको एडिट कर रहा हूँ सिर्फ इसलिए क्योंकि गाइस वेडिंग का सीजन आने वाला है। मैं भी चाहता हूँ जो लोग मेरी ट्रेनिंग को दिल से अटेंड करते हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो भी इसी प्रकार से बहुत ही सुंदर मेहंदी लगाना सीख जाएं, ताकि जब भी वो अपने क्लाइंट को लगाएं तो जिस प्रकार से मेरी टीम की तारीफ होती है उसी प्रकार से गाइस आपकी भी तारीफ हो, क्योंकि आप भी मेरा एक परिवार हैं जो लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं गाइस। इसीलिए गाइस अगर अच्छा लग रहा है तो रिक्वेस्ट है लाइक ज़रूर करना और इस ट्रेनिंग को अपने तक सीमित मत रखना। इस ट्रेनिंग को मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोगों तक हर व्हाट्सएप ग्रुप में, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे गाइस फैला दें, इसको शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम। जितनी ज़्यादा आप शेयर करेंगे गाइस, सोचिए अगर आपके काम आ रही है तो हो सकता है आपकी तरह और भी लोग हैं जो चाहते हैं प्रोफेशनल मेहंदी आर्टिस्ट बनना, लेकिन गाइस अब तक उनके पास ही प्रोफेशनल ट्रेनिंग नहीं पहुंचेगी, वो नहीं सीख पाएंगे। लेकिन आपका एक सहयोग उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है अगर आप इसको शेयर करते हैं। देखिए मधुबनी जब बनाते हैं सबसे पहले है कि आप राउंड सर्कल दीजिए, उसके ऊपर स्मॉल सर्कल बनाइए, फिर एक एक ड्रॉप को, एक एक बॉक्स को अच्छी तरीके से फिनिशिंग के साथ बनाएं, फिर आउटलाइन दें। आउटलाइन देके बड़ी सी एक यहाँ पर राउंड सर्कल की शेप में एक एलिमेंट लेना है। एलिमेंट के बाद यहाँ जो जगह बची हुई है यहाँ छोटी सी क्यूटी सी लेप बनाएं और बीच में उसके लेयर दे दें। ठीक है, अब यहाँ देखिए मेरी टीम के जो पर्सन है जो मेहंदी लगा रहे हैं वो सोच रहे हैं अब यहाँ क्या दें, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर एक राउंड सर्कल आना चाहिए, बट ये उनके पैर है, उनकी चॉइस है, उनकी आर्ट है, वो डिसाइड कर रहे हैं कि यहाँ क्या लगाऊं। देखिए क्या लगाते हैं। सबसे पहले इन्होंने यहाँ आउटलाइन दी है। आउटलाइन के माध्यम से इन्होंने एलिमेंट का डिज़ाइन दिया है, वही राउंड सर्कल वाला, और उसके अंदर ये लीफ दे रहे हैं। बट देखिए गाइस, ओवरऑल अगर हम बात करें, जब पैरों का डिज़ाइन लगता है, देखिए जैसे पैरों का डिज़ाइन हम एक डिज़ाइन लगाते हैं कोई भी, एज it is दूसरा पैर भी हमें उसी तरह से टू कॉपी करना होता है, क्योंकि पैरों की मेहंदी ब्राइडल की एकदम डिट्टो सेम होती है। और अगर हम बात करें हाथों की, आगे की हाथों की मेहंदी चेंज हो सकती है, लेकिन पीछे की जब मेहंदी लगा रहे हो हाथों के पाम की, जो पाम हैंड की मेहंदी हो, बैक हैंड की, वो आप कोशिश करें कि इक्वल लगाएं, अलग अलग भी लगा सकते हैं, चॉइस है, लेकिन पैरों का डिज़ाइन हमेशा सेम होता है। और बहुत सारे ब्राइडल का क्वेश्चन यही होगा, और जो कस्टमर हैं आपके, इवन जो मेहंदी आर्टिस्ट हैं, जो लोग मेरी ट्रेनिंग को देख रहे हैं अभी, उनका क्वेश्चन यही होगा कि सर मुझे ब्राइडल बोलती हैं कि पीछे से पैरों पे मेहंदी लगा दो, पीछे से पैरों की मेहंदी कवर कर दो। तो गाइस मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कभी भी शादी से पहले पीछे की मेहंदी नहीं लगती है, पैरों के पीछे मेहंदी नहीं लगाते हैं, क्योंकि इसकी एक प्रथा है, सात बंधन कहते हैं, सात फेरे, लेकिन एक्चुअल तो जो रिचुअल्स होते हैं चार ही फेरे होते हैं, लेकिन लोग सात फेरे कहते हैं। फेरों के बाद लड़की अपने बंधन में बनती है, तो कोशिश करें जब मेहंदी लगाएं तो उसको फ्रंट पे ही लगाएं, बैक पे ना लगाएं, क्योंकि प्रॉपर पूरे पैर नहीं बांधे जाते हैं। फिर भी अगर आपकी क्लाइंट जिद कर रही हो, उसको रिक्वेस्ट करें, समझा दें, नहीं मानती है तो लगा दें। बट मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जब भी किसी की मेहंदी लगाएं, फिनिशिंग के साथ लगाएं, क्लैरिटी के साथ लगाएं, और जो भी लगा रहे हो बहुत आराम से लगाएं। बेशक आधे घंटे वाली मेहंदी एक घंटे में लगाएं, लेकिन फिनिशिंग प्रॉपर आनी चाहिए, ताकि लगना चाहिए कि आप मेरे स्टूडेंट हैं। देखिए जैसे इन्होंने मधुबनी को बनाया है, मधुबनी के अंदर इन्होंने बोल्ड फीलिंग दी है। बोल्ड फीलिंग करना बहुत ईजी है। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो स्ट्रक्चर है जब आप बनाते हैं तो उसको अच्छे से कवर अप करें। यहाँ फिंगर पे बारीक फीलिंग आएगी, क्योंकि देखिए मधुबनी के ऊपर थोड़ा बोल्ड डिज़ाइन है, साइड में चेक है, तो गैप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा आ चुका है, तो यहाँ पर यहाँ पर होनी चाहिए बारीक फीलिंग, ठीक है। जब ये बारीक फीलिंग देंगे तो गाइस देखना ये जो पैरों का डिज़ाइन है खुद ब खुद हाईलाइट करेगा और खिल के आ जाएगा। गाइस मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है Raj Mehndi Designer. जो लोग इंस्टाग्राम यूज करते हैं और जिन्होंने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है, उनसे रिक्वेस्ट है मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, ताकि वहाँ पर अच्छी अच्छी रील और अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ का आनंद लें। बहुत सारे डिज़ाइंस मैं वहाँ पर अपलोड करता हूँ और आप लोग मेरा एक परिवार है, इसलिए मेरी फर्स्ट प्राथमिकता बनती है कि जब भी मैं कोई भी रील अपलोड करता हूँ तो पहली रील मैं यूट्यूब पे अपलोड करता हूँ, then second reel मैं इंस्टाग्राम पे पोस्ट करता हूँ, क्योंकि गाइस आप लोगों से मेरा इतना लगाव हो चुका है। मुझे आज खुशी है कि मेरा परिवार day by day day by day बढ़ रहा है और मेरे साथ लाखों लोगों का परिवार आज चल रहा है। देखिए गाइस कितनी प्यार से, कितनी बारीकी से एक एक लाइन को बना रहे हैं, एक एक एलिमेंट को बना रहे हैं। और देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कि कोन को बार बार क्लीन कर रहे हैं। जिन लोगों के मन में क्वेश्चन होगा कि सर हम बहुत बार ट्राई करते हैं आपकी ट्रेनिंग को, प्रैक्टिस करते हैं बट फिनिशिंग नहीं आती, तो गाइस मैं उन लोगों को बताना चाहूँगा कि देखिए फिनिशिंग का एक ही मूल मंत्र है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। अब बात करें कि सर हम प्रैक्टिस तो करते हैं, गाइस हो सकता है प्रैक्टिस कर रहे हो लेकिन आप अपनी कोन को अच्छे से क्लीन नहीं कर रहे हैं। आप अपनी जब कोन से मेहंदी लगाते हैं तो आपके हाथ की पोजीशन है, हो सकता है वो क्लियर ना हो, अच्छी तरीके से ना हो, इसीलिए शायद प्रैक्टिस जब आप कर रहे हैं तो प्रॉपर फिनिशिंग नहीं आ पा रही है। ध्यान रखें, पहले अपने हाथ की पोजीशन लें। दूसरा, हर एलिमेंट के बाद कोन को अच्छी तरह से क्लीन करें, एक एक डिज़ाइन को सोच समझ के लगाएं। हार्ड वर्क के साथ आपको स्मार्ट वर्क भी करना है। आप यकीन मानिए गाइस, जब आप प्रैक्टिस करेंगे बहुत जल्द आपके हाथ में इसी प्रकार की फिनिशिंग आएगी। और जिन लोगों के हाथ में फिनिशिंग आ चुकी है उनसे रिक्वेस्ट है वो कमेंट में लिखें अपना नाम, किस जगह से बिलोंग करते हैं, वो किस स्टेट से, किस सिटी से हैं वो ज़रूर लिखें, किस राज्य से हैं वो ज़रूर लिखें। मुझे बहुत खुशी होगी गाइस जब मैं आपके कमेंट को पढ़ता हूँ। सच बता रहा हूँ गाइस, मैं बहुत ही ज़्यादा भावुक होता हूँ, मन प्रसन्न हो जाता है, बहुत प्राउडनेस फील करता हूँ जब आप लोग अपनी अपनी बात कमेंट के माध्यम से लिखते हैं और कितनी अच्छी तरह से आपकी ट्रेनिंग आपकी लाइफ में काम आ रही है, कितने लोग इस ट्रेनिंग के माध्यम से आगे बढ़ रहे हैं। देखिए गाइस, इन्होंने फिंगर पूरी कंप्लीट कर दी है। अब देखते हैं पैरों का पूरा ओवरऑल लुक। ये देखिए गाइस, कितना सुंदर लग रहा है पैरों का डिज़ाइन। दूसरा पैरों का डिज़ाइन देखो जो ऑलरेडी बना हुआ है, एज it is इन्होंने एकदम सेम लगाया है। इतनी मेहनत से आपके लिए इतना अच्छा डिज़ाइन लेके आता हूँ गाइस, ट्रेनिंग लेके आता हूँ। अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you so much guys.